हेलो बच्चों, तो वही कैसे हो आप सभी? I hope सारे बच्चे एकदम अच्छे होंगे, एकदम बड़े होंगे और एकदम मस्त होंगे बच्चों। तो welcome to this amazing platform of physics wallah, जहां पर तुम्हारा Class 9 का Uday Batch जो बेहतरीन तरीके से चल रहा था, उसमें मैं यानी कि तुम्हारे कमल सर, तुम्हारे के स्क्वायर भैया लेकर आ चुके हैं तुम्हारा नेक्स्ट लेक्चर, जो कि होने वाला है बिल्कुल एक नए चैप्टर के ऊपर, जिसका नाम है वृत्त। अब भाई ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है तुम्हारे Class 9 के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है तुम्हारे क्लास 10th के लिए, क्योंकि सेम इसी नाम से तुम्हें क्लास 10th में एक चैप्टर मिलेगा, उसका नाम भी क्या होने वाला है, उसका नाम भी होने वाला है वृत्त। तो ये चैप्टर जो है वो तुम्हारी Class 9th के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही है, साथ ही साथ ये तुम्हारी क्लास 10th के लिए भी इंपॉर्टेंट है और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज की क्लास में हम वृत्त को शुरू करेंगे। यहाँ पर वृत्त से संबंधित काफी सारी चीजें हमें इस चैप्टर में पढ़नी है, ठीक है, जिनमें से जो मेन चीज है, ठीक है, ये तो तुम्हारा है बेसिक, ठीक है, ये दोनों चीजें जो है तुम्हारी ये पूरी की पूरी बेसिक में आएगी। पुनरावलोकन लिखा हुआ है, मतलब कि यहाँ पर हम मैं रिवीजन कराने वाला हूं मैं तुम लोगों को कि वृत्त और उससे संबंधित जो पद हैं वो कौन-कौन से हैं, वृत्त का केंद्र क्या होता है, त्रिज्या क्या होती है, परिमाप क्या होता है, परिधि क्या होती है, ठीक है, इसके अलावा तुम्हारे वृत्त का चाप क्या होता है, तुम्हारा वृत्तखंड क्या होता है, त्रिज्याखंड क्या होता है, ये सारी चीजें हम इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास आता है जीवा के द्वारा बिंदु पर आंतरित कोण, जीवा के द्वारा एक बिंदु पर आंतरित कोण और केंद्र से जीवा पर लंब, ये दोनों टॉपिक हैं जहां से हमारी बनती हैं प्रमेय, ठीक है, और इन प्रमेयों पर आते हैं क्वेश्चन, ठीक है। तो भाई पहले बेसिक क्लियर करेंगे, उसके बाद प्रमेयों पर चलेंगे और प्रमेय कंप्लीट करने के बाद हम उसके क्वेश्चंस को देखेंगे। तो बिना किसी देरी के, बिना कोई टाइम गवाए सीधा शुरुआत करता हूं मैं, मेन टॉपिक पर चलता हूं। तुम सारे बालक रेडी हो जाओ क्योंकि ये चैप्टर बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है तुम लोगों के लिए। तो शुरुआत करते हैं हम हमारे पहले टॉपिक के साथ, जो कि है हमारा वृत्त। तो वृत्त क्या होता है? वृत्त ये होता है कि अगर मैं किसी भी जगह पर एक बिंदु फिक्स लूं, ठीक है, मैं किसी भी जगह पर एक फिक्स बिंदु लूं, ठीक है, और उससे समान दूरी पर स्थित, समान दूरी पर स्थित सारे बिंदुओं को आपस में मिला दूं, ठीक है, तो मेरे पास एक वृत्त की रचना होती है। मान लो मैं ऐसा बोलता हूं तुम्हें कि मैं एक फिक्स बिंदु हूं, मैं एक फिक्स बिंदु हूं, ठीक है, और मैंने क्या करा, मैंने एक समान दूरी ले ली जो कि मेरे हाथ के बराबर है, मैंने एक समान दूरी ले ली जो कि मेरे हाथ के बराबर है, ठीक है, और मैंने अपने फिक्स बिंदु के बाद अपने हाथ की दूरी पर जितने भी बिंदु हैं, जितने भी बिंदु हैं इस तरीके से, और पूरा ही घूमना पड़ेगा मुझे, है ना, घूम के मैं वापस यहां आ गया, ठीक है।
तो जितने भी बिंदु इतनी दूरी पर थे, मैंने उन सबको जब मिला दिया तो मेरे पास क्या हुआ, मेरे पास एक वृत्त की रचना हुई, ठीक है। तो ये जो बिंदु है जो कि फिक्स है, जिससे समान दूरी पर स्थित सारे बिंदुओं को मैं ले रहा था, उसे हम बोलते हैं वृत्त का केंद्र, ठीक है। ये जो समान दूरी हमने ली है, ये जो फिक्स दूरी हमने ली है, ठीक है, इसे हम बोलते हैं वृत्त की त्रिज्या, ठीक है। और जो आपके सभी बिंदुओं को मिलाने पर जो आकृति बनती है उसे वृत्त बोलते हैं, ठीक है। तो ये तुम्हारा वृत्त है, ठीक है। और वृत्त की जो बाह्यतम सीमा होती है, वृत्त की जो बाह्यतम बाउंड्री होती है, हम उसे बोलते हैं वृत्त की परिधि। तो वृत्त की त्रिज्या की एक और परिभाषा भी होती है कि वृत्त के केंद्र से वृत्त की परिधि तक की दूरी को उसकी त्रिज्या कहा जाता है। वृत्त के केंद्र से वृत्त की परिधि तक की दूरी को उसकी त्रिज्या कहा जाता है, ठीक है। तो अब वृत्त की त्रिज्या, वृत्त का केंद्र और वृत्त की परिधि सबको क्लियर हो गया, ठीक है। अब यहां से फिर हमारे पास आती है एक और चीज जो कि है वृत्त की जीवा, ठीक है। जब वृत्त पर आप किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाते हो, जब आप वृत्त के किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाते हो, जैसे कि आपने इन दोनों बिंदुओं को मिलाया, तो वृत्त के दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा को हम बोलते हैं वृत्त की जीवा। तो ये है वृत्त की जीवा, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस पूरे चैप्टर में आप इस चीज का नाम बहुत ज्यादा सुनने वाले हो, ठीक है। जीवा का नाम आप बहुत ज्यादा सुनने वाले हो इस पूरे चैप्टर में, तो तैयार रहना, इसे अच्छे से समझ लो। तो ये है हमारी वृत्त की जीवा, ठीक है, वृत्त की जीवा। अब जब वृत्त की जीवा वृत्त के केंद्र से होकर जाती है, हमेशा ध्यान रखना, जब वृत्त की जीवा, मान लो ये एक कोई वृत्त की जीवा है जो कि वृत्त के केंद्र से होकर जा रही है, ठीक है, तो वृत्त की जीवा वृत्त के केंद्र से होकर जा रही है, ये वृत्त का केंद्र है, ठीक है, और यहां से हमारी वृत्त की जीवा होकर जा रही है पी क्यू, ठीक है। तो जब वृत्त की जीवा वृत्त के केंद्र से होकर जाती है तो उसे बोला जाता है वृत्त का व्यास। क्या बोला जाता है बच्चों? उसे बोला जाता है वृत्त का व्यास। तो वृत्त का व्यास जो होता है वो किसी भी वृत्त की सबसे लंबी जीवा होती है, इस चीज को याद रखना। वृत्त का व्यास जो होता है वो किसी भी वृत्त की सबसे लंबी जीवा होती है। तो ये कुछ कुछ पॉइंट्स है जो कि तुम लोगों को याद रखने पड़ेंगे, ये वन मार्क क्वेश्चन में आ जाते हैं। वृत्त का व्यास, वृत्त का व्यास वृत्त की, वृत्त की सबसे सबसे लंबी जीवा होता है। ठीक है, वृत्त का व्यास वृत्त की सबसे लंबी जीवा होता है। ठीक, इसके अलावा जो वृत्त का व्यास होता है ना, हम मैंने तुम्हें बताया था वृत्त के केंद्र से वृत्त की परिधि तक की दूरी को हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं त्रिज्या। ठीक है, तो वृत्त का जो व्यास होता है वो किसी भी वृत्त की त्रिज्या का दुगना होता है। ठीक है, ये दूसरा पॉइंट है। वृत्त का व्यास क्या होता है? वृत्त का व्यास उस वृत्त की त्रिज्या के दो गुने के बराबर होता है, दो गुणा वृत्त की त्रिज्या, दो गुणा वृत्त की त्रिज्या। किसी भी वृत्त का व्यास उस वृत्त के त्रिज्या के दो गुने के बराबर होता है। ठीक है, तो व्यास समझ में आ गया सबको, जीवा समझ में आ गया। जीवा क्या है? जब वृत्त के किन्हीं दो बिंदुओं को हम आपस में मिलाते हैं तो वृत्त की जीवा बनती है। ठीक है, और जब वो वृत्त की जीवा वृत्त के केंद्र से होकर जा रही हो तो उस जीवा को वृत्त का व्यास कहा जाता है। तो व्यास क्या है? व्यास एक प्रकार की जीवा ही होती है। ठीक है, क्लियर हो गई इतनी कहानी सबको। चलो अब वृत्त के क्या व्यास और जीवा के बाद आते हैं हमारे पास वृत्त के भाग। तो देखो वृत्त की जो बाउंड्री होती है, वृत्त की जो बाउंड्री होती है उसके अंदर वाले भाग को बोलते हैं अभ्यंतर। ठीक है, वृत्त की जो पूरी की पूरी बाउंड्री है उसे बोला जाता है वृत्त, और वृत्त के पूरे बाहर के भाग को, बचे हुए भाग को हम बोलते हैं बहिर्भाग। ठीक है, अब ये बहिर्भाग या अभ्यंतर समझना क्यों जरूरी है, क्योंकि कई बार क्वेश्चन में दे देता है कि एक बिंदु वृत्त के बहिर्भाग में स्थित है। अब जिन्हें नहीं पता बहिर्भाग क्या है और उन्होंने गलती से अंदर ले लिया वो बिंदु, तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा, डायग्राम गलत बनेगा। तो इसीलिए आप लोगों को पता होना चाहिए अभ्यंतर होता है वृत्त की बाउंड्री के अंदर वाला हिस्सा। ठीक है, बहिर्भाग होता है वृत्त की बाउंड्री के बाहर वाला हिस्सा, और जो बाउंड्री है वो हमारी क्या हो गई, वो हो गया हमारा वृत्त। ठीक है, क्लियर हो गई इतनी कहानी। अब इसके बाद देखो बिल्कुल बेसिक बेसिक सारे पहले क्लियर कर देते हैं, उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे। अब आता है वृत्त का चाप। तो वृत्त का चाप क्या होता है, देखो वृत्त में आप, वृत्त में आप वृत्त की परिधि के किसी भी हिस्से को ले लो, वृत्त में आप वृत्त की परिधि के किसी भी हिस्से को ले लो, ठीक है, वो हिस्सा वृत्त का चाप बन जाता है। जैसे कि मैंने यहां पर क्या किया, मैंने वृत्त के इस वाले, वृत्त की परिधि के इस वाले हिस्से को ले लिया, पी क्यू हिस्से को, तो ये क्या हो गया, ये वृत्त का चाप हो गया। ठीक है, चाप पी क्यू। या फिर मैं क्या करता हूं, मैं वृत्त का एक वाला हिस्सा ले लेता हूं, ये रहा, तो अभी ये भी वृत्त का हिस्सा है, मान लो ये हो गया वृत्त का हिस्सा ए बी। ठीक है, या फिर मैं वृत्त की परिधि का ये वाला हिस्सा ले लेता हूं, तो ये क्या है? ये भी वृत्त की परिधि है हमारी, ये भी वृत्त की परिधि का हिस्सा है, तो ये क्या है? ये चाप है। तो चाप क्या होता है? वृत्त की परिधि का हिस्सा जो होता है, कोई भी हिस्सा हमारा वृत्त का चाप कहला देता है। जैसे कि ये पी क्यू हो गया, ये वृत्त का चाप है, ए बी हो गया, ये वृत्त का चाप है, सी डी हो गया, ये वृत्त का चाप है। तो वृत्त की परिधि का ही कोई हिस्सा उसका चाप होता है, ठीक है। अब जब आप कोई चाप लेते हो तो उसमें जो छोटा वाला हिस्सा होता है, जैसे कि ये छोटा वाला हिस्सा है, ठीक है, तो ये क्या हो गया? लघु चाप हो गया। और ये जो बड़ा वाला हिस्सा है इसे हम क्या बोलेंगे? दीर्घ चाप बोलेंगे, ठीक है। बड़े वाले हिस्से को दीर्घ चाप बोलेंगे। यही चीज लिखी हुई है कि भैया जब तुमने ये पूरे वृत्त में से पी क्यू चाप लिया, ठीक है, तो ये जो छोटा वाला पी क्यू चाप था ये इसे क्या बोलेंगे? लघु चाप। और जो बड़ा वाला चाप था उसे क्या बोलेंगे? दीर्घ चाप, ठीक है। तो लघु चाप दीर्घ चाप हो गया। अब चाप के बाद जो मेन चीज आती है वो है दीर्घखंड और त्रिज्याखंड, ठीक है, मतलब त्रिज्याखंड। तो जब आप वृत्त में, जब आप वृत्त में किसी चाप के अंत बिंदुओं को, अंत बिंदुओं को वृत्त के केंद्र से मिलाते हो, जब आप किसी वृत्त में वृत्त के किसी चाप के अंत बिंदुओं को वृत्त के केंद्र से मिलाते हो तो हमारे पास जो रचना प्राप्त होती है, ठीक है, हमारा जो पूरा वृत्त है वो दो भागों में बढ़ जाता है। इन्हीं भागों को बोला जाता है त्रिज्याखंड, या फिर ये ऐसे भी बोला जाता है कि आपका वृत्त की दो त्रिज्या और संगत चाप से मिलकर बना भाग वृत्त का त्रिज्याखंड होता है, क्योंकि यहां पर दो त्रिज्याएं आती हैं, एक और दो, और फिर एक चाप आता है, ठीक है। तो दो त्रिज्या और एक चाप से मिलकर बना भाग आपका क्या कहलाता है? आपका त्रिज्याखंड कहलाता है। ये जो छोटा वाला भाग है, दो पार्ट में बट गया आपका पूरा वृत्त, एक छोटा वाला पार्ट एक बड़ा वाला पार्ट, ठीक है। तो ये जो छोटा वाला पार्ट है इसे हम बोलते हैं लघु त्रिज्याखंड, जो बड़ा वाला पार्ट होता है उसे हम बोलते हैं दीर्घ त्रिज्याखंड, ठीक है। यहां तक की कहानी सबको समझ में आ गई? यहां तक की कहानी घर घर की सबको समझ में आ गई? क्लियर है बहुत अच्छे से? चलो अब आगे आ जाओ। आगे आपके पास आता है वृत्तखंड। तो अब जब आप किसी वृत्त की जीवा को मिलाते हो, जब आप किसी वृत्त की जीवा को मिलाते हो, ठीक है, जैसे कि मैंने एक जीवा मिला दी पी क्यू, तो जब आप किसी वृत्त की जीवा को मिलाते हो तो आपका पूरा का पूरा जो वृत्त है वो दो भागों में बढ़ जाता है, जैसे कि तुम देख सकते हो, एक ऊपर वाला भाग एक नीचे वाला भाग, ठीक है। तो इन्हीं दोनों भागों को हम क्या बोलते हैं? वृत्तखंड बोलते हैं। जो बड़ा वाला भाग होता है उसे दीर्घ वृत्तखंड बोल देते हैं, जो छोटा वाला भाग होता है उसे लघु वृत्तखंड बोल देते हैं। तो बच्चों ये है वृत्त के छोटे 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 भाग। I hope तुम लोगों को ये अच्छे से क्लियर हो गए होंगे, किसी को भी इसमें कोई डाउट नहीं होगा। क्लियर है सबको ये?
चलो, अब कहानी को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं और आगे लेकर चलते हैं, ठीक है? एक दो क्वेश्चन करते हैं और उसके बाद हमारी कहानी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, ठीक है? ये बेसिक बेसिक से क्वेश्चन है, जल्दी से इसके आंसर देंगे। वृत्त का केंद्र वृत्त के डैश में स्थित होता है तो वृत्त का केंद्र वृत्त में कहाँ स्थित होता है? देखो, पहला ही क्वेश्चन आ गया बहिर्भाग और अभ्यंतर में से। तो वृत्त का केंद्र जो है वो वृत्त की बाउंड्री के अंदर स्थित होता है, बाहर तो होता नहीं है, अंदर स्थित होता है। तो यानी कि वृत्त का केंद्र वृत्त के अभ्यंतर में स्थित होता है, ठीक है। एक बिंदु जिसकी वृत्त के केंद्र से दूरी उसकी त्रिज्या से अधिक हो, वह वृत्त के किस भाग में स्थित होगा? सोच के देखो, तुम्हारा एक बिंदु है, ये वृत्त का केंद्र है, वृत्त की त्रिज्या जो है वो दो सेंटीमीटर है और इसकी जो वृत्त के केंद्र से दूरी है वो तीन सेंटीमीटर की है। तो सीधी सी बात है, आपका जो ये बिंदु होगा ये वृत्त से एक सेंटीमीटर बाहर स्थित होगा, यानी कि बहिर्भाग में स्थित होगा, ठीक है। आगे देखो, वृत्त की सबसे बड़ी जीवा वृत्त का क्या कहलाती है? बताया था तुम्हें अभी थोड़ी देर पहले, वृत्त की सबसे बड़ी जीवा वृत्त का व्यास होती है, ठीक है। एक चाप डैश होता है जब इसके सिरे एक व्यास के सिरे हों, ठीक है। अब देखो ये चीज तुम्हें समझनी पड़ेगी बच्चों थोड़ी सी, कि अगर तुम एक चाप बनाते हो, ये वृत्त का केंद्र हो गया, ठीक है, तुम एक चाप बनाते हो जिसके सिरे वृत्त के व्यास के सिरे हैं, ठीक है। तो मान लो ये चाप हो गया तुम्हारा पी क्यू, तुमने एक ये चाप बनाया, ये है पी क्यू, ठीक है। तो जब तुम एक ऐसा चाप बनाते हो जिसके सिरे वृत्त के व्यास के सिरे हो, तो बच्चों आपका वो जो चाप बनता है वो क्या बनता है? वो चाप आपका क्या करता है? वो चाप आपका बनता है वृत्त का क्या? वो चाप बनता है अर्धवृत्त। क्या बनता है बच्चों? वो चाप बनता है अर्धवृत्त। तो जब हम किसी भी वृत्त के व्यास को मिलाते हैं तो वृत्त हमारा दो भागों में बढ़ जाता है, ठीक है, जिन्हीं दो भागों को हम अर्धवृत्त बोलते हैं, ठीक है। तो जब आप वृत्त के आप ऐसा चाप बनाते हो जिसके सिरे क्या हो, वृत्त के व्यास हो, तो आपके पास जो आकृति बनकर आएगी वो अर्धवृत्त होगी। क्या होगी भाई? वो अर्धवृत्त होगी। तो क्या होता है भैया, एक चाप अगर उसके सिरे वृत्त के किसके व्यास के सिरे हो तो वो अर्धवृत्त होता है। वृत्तखंड एक चाप तथा डैश के बीच का भाग होता है। तो वृत्तखंड के बारे में मैंने तुम्हें अभी दो मिनट पहले ही समझाया था, एक चाप और जीवा के बीच का भाग। वृत्तखंड किस किस के बीच का भाग होता है? एक चाप और जीवा के बीच का भाग। वहीं पर अगर त्रिज्याखंड की बात करें तो वो किस किस के बीच का क्षेत्र है? वो आपका एक वृत्त का चाप और दो त्रिज्याओं के बीच का क्षेत्र है। तो यहां तक की कहानी सबको समझ में आ गई, क्लियर है? तो चलो अब देखो, ये था तुम्हारा पूरा का पूरा बेसिक, ठीक है, ये था तुम्हारा पूरा का पूरा बेसिक जो कि क्लियर हो गया। अब क्या शुरू होगा? अब शुरू होगा असली चैप्टर, अब शुरू होगा असली कहानी, ठीक है। क्लास नाइन्थ की असली कहानी जो है वो यहां से शुरू होगी अब तुम्हारी।
तो देखो, हमारा अगर एक वृत्त है हमारे पास तो वृत्त के केंद्र मतलब किसी वृत्त की जीवा से किसी बिंदु पर आंतरित कोण का मतलब है क्या? सबसे पहले तो ये समझते हैं। तो ये मान लो एक वृत्त है, ये वृत्त का केंद्र हो गया, ठीक है, ये हमारी कोई जीवा हो गई, कोई भी एक्स वाई जेड जीवा ये रही, ठीक है। मान लो ये वृत्त का केंद्र है ओ, ठीक है, ये जीवा है हमारी ए बी। तो अब देखो, जीवा आपके किसी भी बिंदु पर वृत्त का केंद्र जो है, ठीक है, वृत्त के केंद्र को ही नहीं, जीवा आपके किसी भी बिंदु पर जो है वो चाप बना सकती है। वो क्या बना सकती है? कोण बना सकती है। जैसे कि यहाँ पर मैंने बिंदु, एक कोई बिंदु है, मान लो ये बिंदु P है, ये बिंदु C है, मैंने इस पे एक कोण बना दिया, ठीक है। या फिर आपने क्या किया, आपने लिया भैया अपना बिंदु जीवा से, जीवा के अंतिम सिरों से आप जब भी किसी बिंदु पर कोण बनाएंगे तो वो क्या होगा, वो जीवा के द्वारा उस बिंदु पर आंतरित कोण होगा। जैसे कि ये वाला कोण बन गया, तो ये क्या है, जीवा एबी के द्वारा यहां पर ये केंद्र पर कोण बना रहा है, तो जीवा एबी के द्वारा केंद्र पर बना कोण है ये। ये क्या है, जीवा एबी के द्वारा केंद्र पर बना कोण है। ऐसे ही मान लो आपने क्या ले लिया, आपने ले लिया ये, आपने एक कोण यहां पर बना दिया, ये रहा, ये कोई बिंदु P है, आपने यहां पर एक कोण बना दिया। तो ये क्या है, ये किसी भी जीवा के द्वारा बिंदु पर आंतरित कोण है। ये सब क्या है, ये किसी भी जीवा के द्वारा बिंदु पर आंतरित कोण है। क्या है भाई, किसी भी जीवा के द्वारा बिंदु पर आंतरित कोण है, ठीक है। अब वो बिंदु वृत्त पर भी हो सकता है और वो बिंदु वृत्त के अंदर भी हो सकता है, वृत्त का केंद्र भी हो सकता है, ठीक है, वो कोई भी बिंदु हो सकता है। क्लियर हो गई बात। अब इससे संबंधित बच्चों हमारी कुछ प्रमेय हैं जिन्हें हमें समझना है एक एक करके, और इन प्रमेयों को भी हम सिद्ध करते हुए चलेंगे, ठीक है। पहली प्रमेय जो है वो कहती है कि वृत्त की बराबर जीवा केंद्र पर बराबर कोण अंतरित करती है। मतलब कि अगर मान लो कोई वृत्त है, ठीक है, जैसे कि यही एक वृत्त है, ठीक, इसका केंद्र है ओ, तुमने इसका केंद्र ले लिया ओ, ठीक है, इसका केंद्र है ओ, और इसकी दो जीवाएं हैं, कौन कौन सी, एक जीवा है तुम्हारी ए बी, ठीक है, और एक जीवा है सी डी, और ये जो दोनों जीवाएं हैं बच्चों, ये दोनों जीवाएं बिल्कुल बराबर हैं, ठीक है, ये दोनों जीवाएं बिल्कुल बराबर है, इनकी लेंथ बिल्कुल बराबर है। तो इस प्रमेय के अनुसार ए बी और सी डी जीवा जो है वो केंद्र पर जो कोण बनाएंगी, बराबर जीवाएं जो केंद्र पर कोण बनाएंगी वो भी बराबर होंगे, ठीक है। तो ए बी जीवा जो केंद्र पर कोण बनाएगी, कौन सा भैया तुम्हारा ए ओ बी, यानी कि ये वाला कोण, वो बराबर होगा आपका सीडी जीवा केंद्र पर जो कोण बनाएगी उसके, सीडी जीवा केंद्र पर जो कोण बनाएगी उसके। ये रहा, ये रहा भाई। तो यानी कि हमारा कोण ए ओ बी बराबर होगा कोण सी ओ डी के। ये हमें सिद्ध करना है। तो कैसे सिद्ध करेंगे? इसे सिद्ध करने के लिए हम मानकर चलेंगे पहले सारी चीजें। देखो मैं हाथों हाथ हल करना सिखा रहा हूं, तो हम मानेंगे, माना वृत्त जिसका केंद्र, जिसका केंद्र ओ है तथा दो समान जीवाएं, दो समान जीवाएं, जीवाएं ए बी व सी डी है। देखो ये बहुत इजी है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमें प्रूव क्या करना है, देखो सिद्ध क्या करना है वो लिख लेते हैं। सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है भाई, कि हमारा कोण ए ओ बी और कोण सी ओ डी दोनों बराबर हों, कोण ए ओ बी बराबर हो कोण सी ओ डी के। अब देखो ये सिद्ध कैसे हो सकता है, ये सिद्ध करने का बहुत ही इजी तरीका है। कैसे सिद्ध कर सकते हैं हम इसे? हम इसे सिद्ध कर सकते हैं जब आप अपना त्रिभुज ए ओ बी को और त्रिभुज सी ओ डी को आपस में क्या दिखा दो, सर्वांगसम दिखा दो। और सर्वांगसम दिखाने के लिए आपके पास कसौटियां हैं, एस ए एस कसौटी, ए एस ए कसौटी, ए ए एस कसौटी, एस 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 कसौटी और आर एच एस कसौटी। तो ये समकोण त्रिभुज तो है नहीं, तो आर एच एस कसौटी तो लग नहीं सकती। तो क्या लगाएंगे बच्चों, यहां पर हम बाकी कसौटियां लगाने की कोशिश करेंगे। अगर हमारे ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए तो हम जानते हैं सीपीसीटी से सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग से हम दोनों त्रिभुजों को क्या बोल सकते हैं कि कोण ए ओ बी बराबर है कोण सी ओ डी के, ठीक है। तो क्या करेंगे भाई, देखो हम दोनों त्रिभुज ले लेंगे, त्रिभुज ए ओ बी व त्रिभुज सी ओ डी में। सबसे पहले क्या आएगा हमारे पास, सबसे पहले हमारे पास आएगा देखो A O is equals to C O. क्यों? क्योंकि दोनों एक ही वृत्त की त्रिज्याएं हैं तो बराबर होगा, ए ओ बराबर सी ओ। दूसरा आपका बी ओ बराबर डी ओ, क्योंकि ये भी दोनों वृत्त की त्रिज्याएं हैं, बी ओ बराबर डी ओ। मैं इन दोनों का रीजन लिख देता हूं यहां पर साइड में। वृत्त की त्रिज्याएं, वृत्त की त्रिज्याएं, ठीक है। और लास्ट में अगर आप देखोगे तो आपका ए बी बराबर है सी डी के। रीजन आपका ये क्या है, ये दोनों समान क्या है, समान जीवाएं हैं, समान जीवाएं हैं, तो ए बी बराबर है सी डी के, ए बी बराबर है सी डी के। तो एक त्रिभुज की तीन भुजाएं दूसरे त्रिभुज की तीन भुजाओं के बराबर हैं, ठीक है। तो क्या होगा भाई, आपका कौन सी कसौटी लग गई, कौन सी कसौटी लग गई भाई, आपका एस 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 सर्वांग समता कसौटी से हमारे पास क्या निकल कर आ जाएगा, एस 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 कसौटी से हमने बोल दिया कि हमारा त्रिभुज ए ओ बी सर्वांगसम होगा त्रिभुज सी ओ डी के। और जब आपके दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है तो आप सीपीसीटी से लिख सकते हो, सीपीसीटी से सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग, corresponding parts of congruent triangle, ठीक है। सीपीसीटी से आप क्या लिख सकते हो, आपका कोण ए ओ बी बराबर होगा कोण सी ओ डी के, हेंस प्रूव्ड, यही प्रूव करना था। तो यानी कि आपका दो बराबर लंबाई की जीवाएं, दो बराबर लंबाई की जीवाएं आपके वृत्त के केंद्र पर बराबर कोण बनाती हैं, ठीक है। बराबर लंबाई की जीवाएं वृत्त के केंद्र पर बराबर कोण बनाती हैं। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया सबको? किसी को कोई दिक्कत इसमें? जल्दी बोलो भाई, किसी को कोई दिक्कत इसमें? बहुत बढ़िया। अब इसके बाद हमारे पास कहानी आती है कौन सी, इससे अगली प्रमेय की, जो कि इसी का ही विलोम है कि अगर कोई जीवाएं वृत्त के केंद्र पर बराबर कोण बना रही हैं तो वो क्या होंगी, वो बराबर होंगी। तो यानी कि यहां पर तुम्हें क्या दे रखा है कि ए बी और सी डी जो दो जीवाएं हैं वो वृत्त के केंद्र पर बराबर कोण बना रही हैं, यानी कि तुम्हारा कोण ए ओ बी बराबर है कोण सी ओ डी के। तुम्हें क्या सिद्ध करना है, तुम्हें सिद्ध करना है कि ए बी बराबर होगी सी डी के। अब देखो ये प्रमेय मैं सिद्ध नहीं करा रहा हूं, ये मैं तुम्हें बता रहा हूं करनी कैसे है, सेम वही तरीका है। यहां पर तुम क्या करोगे, इन दोनों त्रिभुज ए ओ बी और सी ओ डी को सर्वांगसम सिद्ध कर दोगे, ठीक है। सर्वांगसम सिद्ध कर दोगे, सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग बाय सीपीसीटी तुम बोल सकते हो ए बी बराबर होगा सी बी सी डी के। सर्वांगसम सिद्ध कैसे करना है ये भी बता देता हूं। देखो सबसे पहले ए ओ बराबर होगा सी ओ के, वृत्त की त्रिज्याएं, सेम बी ओ बराबर होगा ओ डी के, वृत्त की त्रिज्याएं, और आपका ए ओ और बी ओ के बीच का कोण कौन सा, कोण ए ओ बी, और सी ओ और डी ओ के बीच का कोण कौन सा, कोण सी ओ डी बराबर होंगे आपस में। तो क्या हुआ, एक त्रिभुज की दो भुजाएं और उनके बीच का कोण दूसरे त्रिभुज की दो भुजाएं और उनके बीच के कोण के बराबर हो गया। एस ए एस सर्वांग समता कसौटी से दोनों त्रिभुज आपस में सर्वांगसम हो जाएंगे। त्रिभुज ए ओ बी सर्वांगसम हो गया त्रिभुज सी ओ डी के, तो बाय सी पी सी टी यानी कि सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग ए बी बराबर हो जाएगी किसके, आपका सी डी के। तो यानी कि आपने क्या प्रूव कर दिया कि अगर किसी वृत्त की, अगर किसी वृत्त की दो जीवाएं वृत्त के केंद्र पर समान कोण अंतरित करती हैं तो वो दोनों जीवाएं आपस में बराबर होती हैं। क्लियर हो गई बात? ये थी हमारी प्रमेय नंबर दस दशमलव दो। ठीक है, यहां तक की कहानी सबको समझ में आ गई। अब इसके बाद एक टॉपिक और आता है और वो है वृत्त के केंद्र से जीवा पर लंब। ठीक है, जीवा पर लंब का मतलब देखो क्या होता है, मैं समझा भी देता हूं आपका। यहां पर दो चीजें आप समझो, दो चीजें आप समझो, ये ज्यादा जरूरी है कि अगर मान लो एक लाइन है, ठीक है, और एक बिंदु है, ठीक है, तो अगर मान लो मुझे इस बिंदु P की दूरी निकालनी है इस रेखा AB से, तो मैं कैसे निकालूंगा? तो बेटा देखो, किसी भी बिंदु से उस किसी रेखा की दूरी निकालने के लिए आपको सिंपल एक काम करना होता है और वो क्या है, आपको उस बिंदु से जिस रेखा की दूरी निकालनी है उस पर एक लंब डालना होता है, एक लंब डालना होता है, यानी कि एक 90 डिग्री की रेखा बनानी होती है, यानी कि एक रेखा बनानी होती है जो आपकी सामने वाली रेखा पर क्या हो, आपकी सामने वाली रेखा पर लंब हो। ठीक है, तो ये जो PQ की लंबाई होगी, ये जो PQ की लंबाई होगी, यही PQ की लंबाई आपकी बिंदु P से आपका AB रेखा की दूरी होगी। तो किसी भी बिंदु से किसी रेखा की दूरी निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, उस बिंदु से उस रेखा पर एक लंबवत रेखा बनानी पड़ती है। वो जो लंबवत रेखा की लंबाई है वही आपकी बिंदु की रेखा से लंबाई होगी। ठीक है, अब बिंदु के किसी वृत्त के केंद्र से जीवा पर लंब का क्या मतलब है? ये तो बहुत इजी है कि तुम्हारे पास एक वृत्त है, वृत्त का केंद्र है, है ना, वृत्त का केंद्र है मान लो ओ, ठीक है, तुम्हारी एक वृत्त की जीवा है, कोई भी एक जीवा ले लो, लाइक ये रही जीवा, ठीक है, हाँ जी, तो ये रही जीवा, मान लो ये जीवा तुम्हारी कौन सी हो गई, पी क्यू। तो वृत्त के बिंदु ओ से, किसी वृत्त के बिंदु ओ से जब तुम इस जीवा पी क्यू को क्या करोगे, मिलाते हुए एक लंब बनाओगे, यानी कि एक 90 डिग्री का कोण बनाते हुए एक रेखा बनाओगे, तो वही क्या होगा, वही 90 डिग्री का कोण बनाते हुए जो रेखा होगी वही आपकी क्या होगी, वही केंद्र से जीवा पर लंब होगी, वही क्या होगी, वही केंद्र से जीवा पर लंब होगी। ठीक है, अब ये केंद्र से जीवा पर लंब का जो केस है, इस पे आपके पास अलग अलग क्वेश्चन, मतलब क्वेश्चन क्या प्रमेय आती है, सबसे पहले दो, ठीक है, उसके बाद हम क्वेश्चनों पे चलेंगे। तो पहले दोनों प्रमेयों को समझ लेते हैं। दोनों प्रमेय हमसे क्या बोलती हैं? पहली प्रमेय हमसे बोलती है कि केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब उसे समद्विभाजित करता है। तो देखो भाई, मान लो ये आपका वृत्त का केंद्र है ओ, ठीक है, ये आपकी जीवा है ए बी, ठीक, और केंद्र ओ से जीवा ए बी पर एक लंब डाला गया ओ पी, ठीक है। तो हमें क्या सिद्ध करना है? हमें सिद्ध करना है कि भैया देखो, केंद्र ओ से जीवा ए बी पर जो आपने 90 डिग्री की रेखा बना, 90 डिग्री का कोण बनाते हुए जो रेखा डाली है, वो उसे पूरे जीवा को दो बराबर भागों में बांटती है। क्या करती है भाई? दो बराबर भागों में बांटती है, यानी कि P बिंदु तुम्हारा मध्य बिंदु होगा AB का, यानी कि P जो है वो AB को दो बराबर भागों में बांटेगी, यानी कि AP बराबर PB, ये आपको सिद्ध करना है। ठीक है, अब ये कैसे करेंगे देखो, ये चीज सबको समझ में आ गई कि वृत्त के केंद्र से जीवा पर अगर आप लंब डालते हो तो वो उसे समद्विभाजित करता है, यानी कि दो बराबर भागों में बांटता है। तो हम मान लेते हैं, माना, मैं प्रमेयों को हाथों हाथ सिद्ध करना भी बता रहा हूं, मैं प्रमेयों को हाथों हाथ सिद्ध करना भी बता रहा हूं। तो देख लो, माना क्या है भाई, माना वृत्त जिसका केंद्र O है वह एक जीवा, एक जीवा ए बी है में केंद्र से जीवा पर, जीवा पर लंब, लंब ओपी डाला गया। ठीक है, तो हमने बोल दिया कि भैया केंद्र से जीवा पर लंब ओपी डाला गया है। ठीक है, अब ये जो ओपी लंब डाला गया है, इससे हमें क्या सिद्ध करना है? हमें सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है भाई? हमें यह सिद्ध करना है कि हमारा जो ये केंद्र से जीवा पर लंब डाला गया, ये जीवा को दो बराबर भागों में बांटता है, यानी कि समद्विभाजित करता है, समान दो भागों में बांटता है, यानी कि एपी और पीबी जो है वो आपस में बराबर होंगे, एपी बराबर पीबी। अब इसका जो प्रूफ है वो कैसे होगा देखते जाओ। प्रूफ, तो प्रूफ करने के लिए हमें एक रचना करनी पड़ेगी। क्या हमें रचना करनी पड़ेगी कि त्रिज्या ओ ए व ओ बी बनाएं। ठीक है, आपको क्या करना है, आपको त्रिज्या ओ ए ये रही और ओ बी ये रही, इन दोनों को बनाना है। ठीक है, अब तुम्हारे पास जैसे ही तुमने ये दो त्रिज्याएं बनाई, तुम्हें क्या दिखाना है, एपी बराबर पीबी दिखाना है। तुम्हें एपी बराबर पीबी तो दिखाना है, एपी बराबर ये रहा एपी, ठीक है, ये तुम्हें बराबर दिखाना है किसके, ये तुम्हें बराबर दिखाना है पीबी के, ये रहा, ये रहा पीबी। ठीक है, एपी बराबर पीबी तो दिखाना है। तो आप क्या कर सकते हो, आप सिंपल ये दोनों त्रिभुज ले लो, कौन से, ओ पी ए और ओ पी बी, क्योंकि आपने केंद्र से जीवा पर लंब डाला है तो दोनों तरफ 90 डिग्री का कोण बनेगा, यानी कि दोनों समकोण त्रिभुज है। ठीक है, तो आप क्या करो, ओ पी ए और ओ पी बी दोनों त्रिभुज ले लो, इन दोनों को आपस में सर्वांगसम सिद्ध कर दो। समकोण त्रिभुज है, आर एच एस सर्वांगसमता कसौटी लग सकती है, लगाकर सर्वांगसम सिद्ध करो। जैसे ही सर्वांगसम हो जाएंगे, सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग बराबर होते हैं, यानी कि एपी बराबर पीबी आ जाएगा, हो गया काम खत्म। तो देखो भाई, हम दोनों त्रिभुज ले लेंगे अब, त्रिभुज ओ ए ओ पी ए व त्रिभुज ओ पी बी में क्या आएगा भाई, ओ पी ए और ओ पी बी में हमारे पास निकल कर आएगा सबसे पहले क्या, कि कोण ओ पी ए बराबर होगा कोण ओ पी बी के। कारण 90 डिग्री का कोण है, और क्यों है, क्योंकि आपका जो ओ पी है वो लंब है किस पर, ए बी पर। ओपी जो है वो लंब है ए बी पर। ठीक है, अब इसके बाद अगली चीज, आपका ओ ए बराबर होगा ओ बी के, क्योंकि दोनों वृत्त की त्रिज्याएं हैं। तो आप देखो त्रिभुज ओ पी ए में ओ ए क्या है, 90 डिग्री के सामने वाली भुजा यानी कि कर्ण है। ऐसे ही ओ पी बी में ओ बी क्या है, 90 डिग्री के सामने वाली भुजा यानी कि कर्ण है। तो दो समकोण त्रिभुजों में कर्ण बराबर दिखा दिया तुमने। ठीक है, ओ ए बराबर ओ बी वृत्त की त्रिज्या, सिंपल चीज, वृत्त की त्रिज्या। बेटा ये जो मैं साइड में लिख रहा हूं ना रीजन, ये मैं दो चीजों की वजह से लिख रहा हूं। एक तो तुम्हें बाद में जब तुम नोट्स देखोगे तुम्हें समझ में आ जाएगा कि क्यों कोई चीज किस चीज के बराबर है। दूसरा, ये भैया एग्जाम में भी तुम्हें लिखने पड़ेंगे, ठीक है, क्योंकि इंपॉर्टेंट होते हैं। टीचर को कहां से पता लगेगा तुमने कौन सी चीज कहां किसके बराबर रख दी, तो ये चीज अगर लिख दोगे तो टीचर को आराम से पता चलता रहेगा, ठीक है। और लास्ट में अगर तुम देखो तो तुम्हारी ओपी बराबर हो जाएगी ओपी के, क्यों, क्योंकि ये दोनों ही त्रिभुज में आ रही है, ओपीए में भी और ओपीबी में भी, तो ओपी बराबर हो गई ओपी के, ठीक है। कारण उभयनिष्ठ, क्योंकि उभयनिष्ठ भुजा है ये, ये वो भुजा है जो कि दोनों ही त्रिभुजों में आ रही है, उभयनिष्ठ भुजा।
ठीक है, तो अब हमारे पास क्या हो गया, त्रिभुज ओ पी ए सर्वांगसम हो गया त्रिभुज ओ पी बी के। ठीक है, और सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग क्या कहते हैं, सी पी सी टी से हमारे पास क्या निकल कर आ जाएगा, सी पी सी टी से हमारे पास निकल कर आ गया हमारा ए पी बराबर पी बी, हेंस प्रूव्ड। यानी कि अगर वृत्त के केंद्र से जीवा पर आप लंब डालते हो तो वो जीवा को दो बराबर भागों में बांटती है, या फिर हम बोल सकते हैं कि वो जीवा को समद्विभाजित कर देता है। ठीक है, ये है हमारी केंद्र से जीवा पर लंब की पहली प्रमेय। ठीक है, दूसरी प्रमेय इसी का ही विलोम है। दूसरी प्रमेय जो है वो इसी का ही विलोम है। ठीक है, क्या है भाई, देखो ये रहा, एक वृत्त के केंद्र से एक जीवा को समद्विभाजित करने के लिए खींची गई रेखा जीवा पर लंब होती है। एक वृत्त के केंद्र से जीवा के समद्विभाजित करने के लिए खींची गई रेखा जीवा पर लंब होती है। अब ये पिछली प्रमेय का ही विलोम है, मतलब कि तुमने एक वृत्त लिया, उसका केंद्र लिया, ठीक है, एक जीवा ली, और तुमने क्या किया, जीवा का मध्य बिंदु ले लिया, जीवा का मध्य बिंदु ले लिया। तुम्हें नहीं पता मध्य बिंदु क्या है, बस तुमने जीवा का मध्य बिंदु ले लिया। ठीक है, तो ये हो गया वृत्त का केंद्र ओ, ये हो गई जीवा ए बी, ठीक है, और तुमने जीवा का मध्य बिंदु ले लिया, कौन सा, अपना P। ठीक है, तो हमें पता है कि जो P है वो जीवा का मध्य बिंदु है, क्योंकि यहां पर हमें क्या सिद्ध करना है, यहां पर हमें सिद्ध करना है कि जीवा का मध्य बिंदु जो है, अगर तुम किसी वृत्त के केंद्र से जीवा के मध्य बिंदु को मिलाते हो तो जो रेखा बनती है वो जीवा पर लंब होती है। ठीक है, यानी कि हमें कोण ओ पी ए को 90 डिग्री सिद्ध करना है और या फिर कोण ओ पी बी को 90 डिग्री सिद्ध करना है, दोनों में से जिसे चाहे उसे कर दो। ठीक है, अब ये भी कैसे होगा, देखो इसके लिए भी हम क्या करेंगे, हम मान लेते हैं सबसे पहले, माना माना वृत्त का केंद्र ओ व जीवा ए बी है, जहां ओ पी ए बी का क्या है, ए बी का समद्विभाजक है, समद्विभाजक है। ठीक है, तो अब सिद्ध क्या करना है? सिद्ध करना है, सिद्ध करना है। क्या सिद्ध करना है भाई? हमें सिद्ध करना है कि हमारा क्या है, कोण ओ पी ए या फिर कोण ओ पी बी, दोनों में से कोई भी एक या दोनों के दोनों नब्बे डिग्री के बराबर है। ठीक है, दोनों ही नब्बे डिग्री आएंगे। ठीक है, तो अब इसे प्रूव करेंगे। प्रूव करने के लिए आपको फिर से वही काम करना पड़ेगा। सबसे पहले क्या काम करना पड़ेगा भाई, कि आप सबसे पहले अपनी जीवा को मिलाओगे, सॉरी वृत्त की त्रिज्या, त्रिज्या ओ ए व ओ बी को मिलाएं। अब रीजन क्या है इसका समझाता हूं मैं। जैसे ही तुम ओ ए और ओ बी को मिलाओगे, तुमने ओ ए और ओ बी को मिलाया तो होगा क्या, तुम्हारे पास दो त्रिभुज बन जाएंगे ओ पी ए और ओ पी बी, है ना। अगर तुम इन दोनों त्रिभुजों को सर्वांगसम सिद्ध कर दो तो तुम बोल सकते हो कि कोण ओ पी ए बराबर है कोण ओ पी बी के सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत संगत भाग, सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत कोण, तो यानी कि कोण ओ पी ए जो है ये वाला कोण ये बराबर है ओ पी बी के। ठीक है, अब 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 अगर तुम देखो तो पूरा का पूरा ए बी क्या है, ए बी एक रेखा है, तो रेखा पर बना कोण कितना होता है, रेखा पर बना कोण होता है 180 डिग्री का, यानी कि ये पूरा कोण हो जाएगा 180 डिग्री का। ठीक है, और जिन दो कोणों से मिलकर ये बना है वो दोनों आपस में बराबर है, तो इन दोनों कोणों का मान कितना आएगा, 90 डिग्री 90 डिग्री, और वही हमें सिद्ध करना है। तो देखो हम क्या करेंगे, हम इन दोनों त्रिभुजों को आपस में सर्वांगसम सिद्ध करेंगे। तो त्रिभुज ओ पी ए और ओ पी बी में, त्रिभुज ओ पी ए व त्रिभुज ओ पी बी में सबसे पहले हमारे पास क्या आएगा, ओ पी ए और ओ पी बी में अगर हम देखें तो हमारे पास आएगा सबसे पहले क्या, देखो देखो भाई आपको पता है ओ ए बराबर होगी ओ बी के, वृत्त की त्रिज्याएं हैं। अब मैं लिख नहीं रहा हूं, मैं थोड़ा तेज तेज करूंगा, ठीक है, तुम्हें लोगों को पता होना चाहिए ओ ए बराबर ओ बी वृत्त की त्रिज्या। ठीक है, दूसरा ए पी बराबर है बी पी के। क्यों है भैया ए पी बराबर बी पी के? क्योंकि ओ पी जो है वो ए बी का समद्विभाजक है, यानी कि इसे दो बराबर भागों में बांट रहा है। ठीक है, बांट रहा है, क्योंकि बोला ही था उन्होंने कि जीवा को समद्विभाजित करने के लिए खींची गई रेखा जीवा पर लंब होती है। तो हमें यह सिद्ध करना है कि ये जो समद्विभाजित करने के लिए खींची गई रेखा है वो जीवा पर लंब है, तो यानी कि समद्विभाजित तो कर रही है। ठीक है, तो समद्विभाजित कर रही है यानी कि एपी बराबर बीपी है। ठीक है, और लास्ट में तुम्हारा ओपी बराबर होगा ओपी के, क्योंकि उभयनिष्ठ भुजा है। तो एक त्रिभुज की तीनों भुजाएं दूसरे त्रिभुज की तीनों भुजाओं के बराबर है, तो क्या हो गया आपका एस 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 कसौटी से, एस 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 कसौटी से क्या हो जाएगा आपके दोनों त्रिभुज ओ पी ए ओ पी ए सर्वांगसम हो जाएगा किसके? त्रिभुज ओ पी बी के। ठीक है, और सीपीसीटी से आप क्या लिख सकते हो? सीपीसीटी से हम लिख सकते हैं क्या? सीपीसीटी से हम लिख सकते हैं कि हमारा जो कोण ओ पी ए होगा वो कोण ओ पी बी के बराबर होगा। कोण ओ पी ए बराबर होगा कोण ओ पी बी के। ठीक है, अब चूंकि ए बी रेखा है, चूंकि ए बी रेखा है, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब होगा कि आपका कोण ए पी बी यानी कि कोण ए पी बी, ये जो पूरा का पूरा कोण है, ये वाला जो पूरा का पूरा कोण है, ये कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा 180 डिग्री का कोण। रेखा पर बना कोण 180 डिग्री का होता है। ठीक है, और ये किन दोनों कोणों को मिलाकर बना है? ये दो कोण को मिलाकर बना है, ओ पी ए और ओ पी बी। इन दोनों कोणों को मिलाकर आपका कोण ए पी बी बन रहा है। तो कोण ओ पी ए, ए पी बी की जगह पर क्या लिख देंगे? O P A plus O P B बराबर 180 डिग्री के। ठीक है, अब तुम पहले से जानते हो कि ओ पी ए किसके बराबर है? ओ पी बी के। तो ओ पी बी की जगह पर ओ पी ए रख दो, यहां से उठाकर, यहां से उठाकर यहां ओ पी बी रख दो, तो तुम्हारा कोण ओ पी ए प्लस कोण ओ पी ए बराबर हो गया 180 डिग्री के। तुम्हारे पास आ गया टू इंटू कोण ओ पी ए बराबर 180 डिग्री के, यानी कि दो से भाग करेंगे, दो एकम दो और दो निम अट्ठारह, तो तुम्हारा कोण ओ पी ए बराबर आ गया 90 डिग्री के। क्या हमें यही प्रूव नहीं करना था? और कोण ओ पी ए ओ पी बी के बराबर है, तो कोण ओ पी ए बराबर कोण ओ पी बी बराबर आ गया 90 डिग्री के। क्या हमें यही प्रूव नहीं करना था? यानी कि आपका ये वाला कोण जो है वो 90 डिग्री का होगा। यानी कि आप बोल सकते हो कि केंद्र से जीवा के मध्य बिंदु को मिलाने के लिए खींची गई रेखा क्या होती है? उस पर लंब होती है। ठीक है, क्लियर हो गई बात। तो बच्चों देखो, जितनी भी महत्वपूर्ण प्रमेय थी वो मैंने तुम्हें करा दी है रिवाइज। रिवाइज क्या सिद्ध करा दिए मैंने एक एक प्रमेय तुम्हें। ठीक है, अब कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं। जैसे कि क्वेश्चन दे रखा है कि एक वृत्त की त्रिज्या, यदि एक पांच सेंटीमीटर वाले वृत्त की त्रिज्या वृत्त के केंद्र से किसी जीवा की दूरी चार सेंटीमीटर है, तब जीवा की लंबाई होगी। तो देखो भाई, वृत्त की त्रिज्या दे रखी है हमें कितनी? वृत्त की त्रिज्या दे रखी है पांच सेंटीमीटर। वृत्त के केंद्र से, ये मान लो आपकी जीवा हो गई ए बी। तो मैंने क्या समझाया था कि ये मान लो आपका वृत्त का केंद्र है ओ, ठीक है, ओ से अगर तुम्हें जीवा ए बी की लंबाई निकालनी है तो वो कैसे निकलेगी? ओ से जब तुम जीवा ए बी पर एक लंब डालोगे, जब तुम ओ से जीवा ए बी पर एक लंब डालोगे तो तुम्हें इसकी मिलेगी लंबाई, है ना। तो मान लो ये हो गया लंब ओ पी, ठीक है। तो तुम्हें केंद्र से दूरी तो पता ही है, केंद्र से जीवा की दूरी कितनी है? केंद्र से जीवा की दूरी चार सेंटीमीटर है। हमसे पूछ रहा है जीवा की लंबाई क्या होगी। तो देखो भाई, ये तुम्हें पता है कितना, वृत्त की त्रिज्या है पांच सेंटीमीटर। तो तुम जानते हो क्या कि चूंकि चूंकि ओपी लंब है एबी पर, तो इसका मतलब क्या होगा, एपी बराबर होगा पीबी के। ओपी जो है वो लंब है एबी पर, तो एपी बराबर होगा पीबी के, यानी कि वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब वृत्त को समद्विभाजित करता है, उसी का इस्तेमाल किया है मैंने, ठीक है। तो एपी बराबर आ गया पीबी के, तो अगर मैं एपी का मान निकाल लेता हूं मेरा पीबी का काम हो जाएगा। तो मैं ले लेता हूं कौन सा, त्रिभुज ओपीए, ठीक है। समकोण त्रिभुज है, पाइथागोरस प्रमेय लग सकती है, दो भुजाएं पता है, तीसरी निकालनी है, निकाल दो। क्या होगा, 90 डिग्री के सामने वाली भुजा का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर, यानी कि ओ ए का वर्ग बराबर होगा तुम्हारा किसके, ओ पी के वर्ग के प्लस ए पी के वर्ग के, ठीक है। तो ए पी का मान तो हमें निकालना है, ओ पी को उठाकर इधर ले आओ, तो ओ ए का मान कितना है पांच, पांच का वर्ग, ओ पी इधर आकर माइनस का हो जाएगा, तो ये कितना है, ओ पी का मान है चार, तो चार का वर्ग बराबर ए पी का वर्ग, ठीक है। वर्ग इधर आकर वर्गमूल हो गया, तो एपी बराबर हो गया हमारा वर्गमूल के अंदर कितना, पांच का वर्ग पच्चीस माइनस चार का वर्ग सोलह, तो पच्चीस माइनस सोलह कितना हो गया, वर्गमूल के अंदर नौ, नौ को वर्गमूल से निकालेंगे तो तीन सेंटीमीटर हमारा क्या हो गया, हमारा एपी का मान हो गया, ठीक है। हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है ए बी, जो कि है जीवा की लंबाई, क्योंकि उसने हमसे जीवा की लंबाई पूछी है। जिस भी जो भी बालक यहाँ पर आंसर छोड़ेगा गलत हो जाएगा। उसने हमसे जीवा की लंबाई पूछी है, जीवा है एपी, जो कि है एपी प्लस पीबी। तुम जानते हो AP is equals to PB है, तो यहाँ पर AB is equals to कितना हो जाएगा, एपी प्लस पीबी की जगह पर भी एपी रख दिया, यानी कि टू इंटू एपी, और एपी की वैल्यू तुम्हें पता है कितनी है, ये है थ्री सेंटीमीटर, तो ए बी की वैल्यू आ गई कितनी, टू थ्री जा सिक्स सेंटीमीटर, और फाइनल आंसर होगा हमारा सिक्स सेंटीमीटर। किसी को कोई दिक्कत इस क्वेश्चन में? किसी भी बालक को कोई दिक्कत इस क्वेश्चन में? जल्दी से बताओ, किसी भी बालक को कोई दिक्कत इस क्वेश्चन में? जल्दी बोलो भाई, क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं, जरा देखते हैं क्या कह रहा है अगला क्वेश्चन, कि वृत्त के केंद्र से परिधि तक की दूरी को क्या कहते हैं। तो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि वृत्त के केंद्र से परिधि तक की दूरी उसकी त्रिज्या कहलाती है। तो बी विकल्प इस दिए गए प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल लगाते हैं, क्या कह रहा है अगला सवाल, कह रहा है वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को डैश करता है। अभी थोड़ी देर पहले ही इस पर आधारित प्रश्न किया गया है हमने कि वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है। तो बी विकल्प इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्या कह रहा है कि एक वृत्त की परिधि 88 सेंटीमीटर है, उसकी त्रिज्या क्या होगी। तो देखो वृत्त की परिधि, अगर तुम वृत्त की त्रिज्या को आर मानते हो तो वृत्त की परिधि का सूत्र होता है क्या, वृत्त की परिधि बराबर होती है टू पाई आर के, ठीक है। तो अब हमें देखो भैया परिधि का मान पता है कितना, अट्ठासी बराबर दो गुणा पाई का मान होता है बाईस बटे सात, ठीक है, बाईस बटे सात, ठीक, गुणा आर. तो आर का मान निकालना है तो दो गुणा बाईस नीचे आ जाएगा, सात इधर चला जाएगा, तो अट्ठासी गुणा सात बटे में दो गुणा बाईस बराबर आर के। तो ये कितना होगा, ये हो जाएगा दो एकम दो, दो चौक आठ, दो चौक आठ, बाईस एकम बाईस, बाईस दूनी चवालीस, तो आर का मान कितना आ गया, सात दूनी चौदह सेंटीमीटर। खत्म क्वेश्चन। सिंपल क्वेश्चन था, इजी है, बस तुम्हें परिधि का सूत्र पता होना चाहिए, ठीक है। तो बी विकल्प चौदह सेंटीमीटर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी को कोई दिक्कत अभी तक? क्लियर है सारे क्वेश्चन यहां तक के? क्लियर है भाई सारे क्वेश्चन यहां तक के? क्लियर है? चलो तो अब देखो, अब हमारे पास जो अगली प्रमेय आती है, ठीक है, अब अगली प्रमेय हमारी हमसे कहती है, इस प्रमेय को हम वैसे तो नेक्स्ट क्लास में कवर करने वाले थे, बट मैं यहाँ पर तुम्हें पढ़ा देता हूँ ये प्रमेय, ठीक है, इसे सिद्ध हम अगली क्लास में ही करेंगे, ठीक है। तो ये प्रमेय हमसे कहती है कि एक वृत्त की या सर्वांगसम वृत्तों की बराबर जीवाएं वृत्त के केंद्र से समान दूरी पर स्थित होती है। मतलब कि अगर मान लो एक वृत्त में तुम्हारी ये दो जीवाएं हैं, मैं तुम्हें एक्सप्लेन कर रहा हूं, एक वृत्त में तुम्हारी ये दो जीवाएं हैं ए बी और सी डी, ठीक है, तो दोनों की दोनों बराबर है। तो जब तुम वृत्त के केंद्र से इन दोनों के बीच की दूरी निकालते हो, ठीक है, दोनों के बीच की दूरी कैसे निकलेगी, ओ से ए बी की दूरी निकालनी है तो क्या करेंगे, ओ से ए बी पर एक लंब डालेंगे, क्योंकि तुम्हें पता है बिंदु से रेखा की दूरी कैसे निकालते हैं, उस पर लंब डालकर। तो ओ से ए बी पर लंब डालेंगे, ठीक है, सेम ऐसे ही ओ से सी डी पर लंब डालेंगे, तो जो हमारे पास ये दूरी निकल कर आएगी ना, ओ एम और ओ एन, ये बिल्कुल बराबर होगी, ठीक है। तो यानी कि अगर किसी वृत्त में दो बराबर जीवाएं बनाते हो तुम, या फिर दो अलग अलग वृत्त बनाते हो जिनकी त्रिज्याएं बराबर हैं, जिनकी त्रिज्याएं बराबर हैं, यानी कि जो सर्वांगसम वृत्त है, सर्वांगसम वृत्त कौन से होते हैं, जिनकी त्रिज्याएं बराबर होती हैं, ठीक है। तो अगर तुम ऐसे दो वृत्त बनाते हो और उनमें समान जीवाएं लेते हो, समान लंबाई की जीवाएं लेते हो, मान लो ए बी ए हो गई, ठीक है, ये वृत्त का केंद्र हो गया ओ, ठीक है, इस वृत्त का केंद्र है ओ डैश, ठीक है, और यहां पर एक जीवा हो गई पी क्यू, ठीक है। तो अगर ये दोनों समान लंबाई की जीवाएं हैं ए बी और पी क्यू, तो तुम्हारा उस केस में तुम्हारा क्या होगा? उस केस में तुम्हारा दो सर्वांगसम वृत्तों में अगर तुम्हारी दो समान लंबाई की जीवाएँ हैं तो वो भी केंद्र से समान दूरी पर स्थित होंगी। ठीक है, इसके बारे में नेक्स्ट क्लास में हम और डीप में पढ़ेंगे, जहाँ पर हम इन्हें सिद्ध करना भी सीखेंगे। ठीक है, अब इस पर ही बेस्ड एक क्वेश्चन था, ठीक है, बेसिक क्वेश्चन है, बट ये प्रमेय का तुम्हारा विलोम है कि वृत्त के केंद्र से समदूरस्थ जीवाएँ जो हैं वो लंबाई में समान होती है। मतलब अगर कोई आपका वृत्त है उसमें समान समान दूरी पर दो जीवाएँ अगर स्थित हैं तो वो क्या होंगी, वो आपस में कैसी होंगी बच्चों, वो आपस में बराबर लंबाई की होंगी, वो आपस में बराबर लंबाई की होंगी। अब इसी पर ही आधारित हमें आगे कुछ और प्रश्न वगैरह करने हैं, जैसे कि एक ये वाला क्वेश्चन है, ठीक है, एक ये क्वेश्चन है, ठीक है, फिर एक ये क्वेश्चन है, काफी सारे क्वेश्चन है। तो अभी हम इन्हें अवॉइड करते हैं, नेक्स्ट क्लास में इन्हें कवर करेंगे। आज की क्लास के हिसाब से इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट क्लास में हमें ये दोनों प्रमेय सिद्ध करनी है और इन पर आधारित काफी सारे क्वेश्चन करने हैं। तो लेक्चर काफी है हमारे पास वृत्त को हल करने के लिए, तो अपन तसल्ली से सारे लेक्चर्स को कवर करते हुए चलेंगे। आज की क्लास में तुम इतना करो कि जो तुम्हें प्रमेय कराई गई हैं, जो चार प्रमेय मैंने सिद्ध कराई हैं, उन्हें सिद्ध करने की प्रैक्टिस करो, क्योंकि वो डायरेक्टली एग्जाम में आती हैं। और इतने मुझे इस क्वेश्चन का आंसर दो कि वृत्त के केंद्र से समान दूरी पर स्थित जीवाओं की लंबाई कैसी होती है। वृत्त के केंद्र से समान दूरी पर स्थित जीवाओं की लंबाई समान होती है। सी विकल्प इस दिए गए प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर होगा। और इसी के साथ हम अपनी आज की क्लास को यहीं पर खत्म करते हैं। मैं मिलता हूं सीधा तुमसे तुम्हारी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना जो वृत्त है उसे ढंग से पढ़ लो, अच्छे से क्लियर कर लो, जो चार प्रमेय बताई हैं उन्हें करो, उन पर आधारित सवाल करो, और उन पर आधारित सवाल हम अगली क्लास में भी करने वाले हैं, तो टेंशन वाली बात नहीं है। तुम अगर कभी सोच रहे हो कि सर आज की क्लास में सवाल बहुत कम हुए हैं, तो भैया प्रमेय सिद्ध करानी थी, ठीक है, इसलिए सवाल कम हुए हैं। नेक्स्ट क्लास में प्रमेय ऑलरेडी सिद्ध होंगी, तो हमें ज्यादा से ज्यादा सवालों की प्रैक्टिस करनी है। तो मिलते हैं सीधा नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए टेक केयर, टाटा और बाय बाय।